Hi Guys, कुछ दिन पहले मैंने CRPF staff nurse vacancy 2020 के बारे में वीडियो बनाया था। उसमें मैंने बताया था कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए 175 पोस्ट स्टाफ नर्स की CRPF के लिए निकली हुई है। तो इस वैकेंसी में फॉर्म कब से कब अप्लाई करना है, रिटन एग्जाम कब होगी और आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, इन सब बातों के बारे में डिस्कस उस वीडियो में कर चुके हैं। अगर आप ये चीज़ें जानना चाहते हैं तो वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक करके उन सब चीज़ों को जान सकते हैं। उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में काफ़ी कमेंट आए थे कि फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होने वाला है, यानी आपकी हाइट, वेट, आई का विजन क्या होने वाला है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट क्या होने वाला है, यानी आपकी रनिंग, लॉन्ग जंप और हाई जंप का क्या क्राइटेरिया रहने वाला है। साथ ही एक कमेंट आया कि, कि रिजर्वेशन के जो कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना है, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है और सभी नर्सिंग के फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना है ताकि सभी लोग इन चीज़ों को जान सकते हैं। तो गाइस विद प्रूफ मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल क्राइटेरिया बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जो CRPF की ऑफिशियल साइट है वो ओपन कर लेनी है। इस तरह का होम पेज आपको दिखाई देने वाला है और आप होम पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने रिक्रूटमेंट का टैब दिखाई देगा। व्यू ऑल पे करके आपको यहाँ पे से आगे ओपन कर लेना है। यहाँ पे जैसे आप व्यू ऑल पे करोगे आपको यहाँ पे कुछ अलग-अलग टैब दिखाई देंगे जिसमें रिक्रूटमेंट इंस्ट्रक्शन, रिक्रूटमेंट डिटेल्स और रिजल्ट्स आपको दिखाई दे जाएंगे। आपको यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट इंस्ट्रक्शन है वो ओपन कर लेने हैं कि क्या-क्या इंस्ट्रक्शन यहाँ पे CRPF की जो लेटेस्ट staff nurse vacancy निकलने वाली है उसमें रहने वाला है। तो गाइस यहाँ पे 1 जुलाई 2020 को ये नोटिफिकेशन आया है जिसमें लिखा गया recruitment rules sub inspector staff nurse, dietitian and radiographer. और यहाँ पे दूसरा एक नोटिफिकेशन और भी है, 1/7/2020 को आया है, recruitment rules of SI staff nurse revise ये किया गया है इस डेट में 2020 में। तो ये दोनों रिक्रूटमेंट रूल है वो सेम ही है, एक इंग्लिश में एक हिंदी में है। आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग यहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो अपने ऊपर का जो नोटिफिकेशन है उसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं और देख लेते हैं कि फिजिकल स्टैंडर्ड और फिजिकल एफिशिएंसी है वो आपके यहाँ पे क्या होने वाली है। तो गाइस ये नोटिफिकेशन है वो ओपन हो गया है, CRPF की जो ऑफिशियल साइट है उससे मैंने ओपन किया है और इस नोटिफिकेशन में आपको हाईलाइट किया हुआ मिल रहा है sub inspector staff nurse, inspector है वो डाइटिशियन, सब इंस्पेक्टर रेडियोग्राफर के रूल्स है उसके बारे में यहाँ पे बता दिया गया है। तो इस वैकेंसी में बता दिया गया है कि कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन भी दिया गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात अपने पहले कर चुके हैं, आज डिस्क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि कौन इसमें अप्लाई नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे दिया गया who has entered into the contracted a marriage with person having a spouse of living, यानी जिसके जीवित पति पत्नी है अगर उसने फिर से शादी कर ली है पति पत्नी होते हुए तो उसको इस वैकेंसी में अप्लाई करने का अधिकार नहीं है, वो डिसक्वालीफाई है। ये चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिखी गई है। मेल है तो उसने अपनी पत्नी के होते हुए दूसरी लेडी से शादी कर ली है, फीमेल है तो पति के होते हुए दूसरे मेन से शादी कर ली है, तो दोनों ही सिचुएशन में आप डिसक्वालीफाई यहाँ पे रखे गए हैं। हालांकि इसमें नीचे स्पष्टीकरण दिया गया है कि अगर इस मैटर, इस टाइप का मैटर होता है और वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सेटिस्फाइड पाया जाता है, उसको सोलो कर लिया जाता है, तो आप परमिसेबल होते हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। ये हो गई है बात सबसे पहले डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि फिजिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे क्या रहने वाला है और छूट किन किन को मिलेगी और कितनी मिलेगी। तो फिजिकल स्टैंडर्ड में सबसे पहले आता है हाइट। जो मेल कैंडिडेट्स है उनकी 170 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए इस वैकेंसी के लिए, और फीमेल कैंडिडेट्स की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट यहाँ पे होनी चाहिए। उसके बाद में आता है चेस्ट का क्राइटेरिया। मेल जो कैंडिडेट्स है उनकी यहाँ पे एक्सपेक्टेड जो यहाँ पे 80 सेमी है वो जो चेस्ट है वो लगभग होनी चाहिए, और 5 सेमी आपकी चेस्ट का एक्सपेंशन यानी फुलाव भी होना चाहिए। फीमेल है उनके लिए चेस्ट का जो क्राइटेरिया है वो अप्लीकेबल नहीं है। ये सारी चीज़ें हो गई है हाइट और चेस्ट के बारे में। अब वेट की बात कर लेते हैं तो मेल और फीमेल का जो वेट है वो आपकी हाइट का जो मेडिकल स्टैंडर्ड है, जो बीएमआई का फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। आपकी हाइट ज़्यादा है तो वेट ज़्यादा हो जाएगा और हाइट कम है तो वेट है वो कम हो जाएगा। जो वो मेडिकल का स्टैंडर्ड है, बीएमआई का स्टैंडर्ड है, उसके अकॉर्डिंग आपका वेट यहाँ पे होना चाहिए। आई साइट की बात कर लेते हैं तो आई साइट में लिखा गया था minimum distance vision should be six by six, six by six होना चाहिए and six by six, six by nine of two eyes without correction, यानी कोई टाइप का आंखों में करेक्शन नहीं किया होना चाहिए। दोनों आंखों से six by six, six by nine है वो आपका आई विजन मिनिमम होना जरूरी है। विदाउट वियरिंग ग्लासेज, बिना ग्लासेज, बिना चश्मे पहने हुए ये आपका आई विजन होना चाहिए। ये हो गई है फिजिकल स्टैंडर्ड। अब बात कर लेते हैं इसके अलावा कुछ और स्टैंडर्ड रखा गया था। Candidate shall not have knock knee, knock knee नहीं होना चाहिए, फ्लैट फुट नहीं होना चाहिए, वेरिकोज वेन नहीं होना चाहिए, आइज में स्क्विंट नहीं होना चाहिए, they shall possess high colour vision, high colour vision है वो होना चाहिए, कलर विजन की जो डिजीज़ है वो नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा they shall be in good mental and bodily health, mental health और बॉडीली हेल्थ है वो गुड होना चाहिए, ताकि and free from any physical defect, किसी भी फिजिकल डिफेक्ट से भी फ्री होना चाहिए। Likely to interference with efficient performance of duty, ताकि जो ड्यूटी है उसकी परफॉर्मेंस है वो इफिशियंट हो सके और पूरी ड्यूटी निभा सके। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, जिसमें मैं दोबारा बता देता हूँ, Knock knee, flat foot, varicose vein, squint eye नहीं होनी चाहिए और जो कलर विजन है वो डिफिक्ट नहीं होना चाहिए। इसके अलावा mental health, body health free good होनी चाहिए और किसी भी फिजिकल डिफेक्ट से फ्री होना चाहिए। अब ये हो जाती है रिलैक्सेशन की बात कि जो रिजर्वेशन के कैंडिडेट्स है या जो हिली एरिया के कैंडिडेट्स है, जो पहाड़ी एरिया के कैंडिडेट्स हैं, उनको क्या छूट मिलेगी। तो यहाँ पे relaxation shall be permissible in height and chest scheduled tribals जो कैंडिडेट्स हैं उनको और हिल पीपल्स को। इनमें क्या है, हाइट में क्या क्या क्राइटेरिया में छूट मिलेगी ये देख लेते हैं कौन कौन होने हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है जो गोरखा है, कुमोसी है, वो मतलब ये लगभग जो नागालैंड के, अरुणाचल प्रदेश के, मेघालय के, मिजोरम, आसाम और हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, लेह लद्दाख के जो रीजन है, जम्मू कश्मीर के, इनके जो हाइट है मेन के लिए ये एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। हिली एरिया के जो कैंडिडेट्स है, जो जो मैंने यहाँ पे एरिया बताया है, उनके जो मेन की कैंडिडेट मेन जो है उनकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और फीमेल की 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसके अलावा क्या लिखा गया है, जो शेड्यूल्ड ट्राइबल्स है, शेड्यूल्ड ट्राइबल्स के जो कैंडिडेट्स है उनमें जो मेल है उनकी एक सौ बासठ पॉइंट पाँच हाइट हो सकती है और फीमेल के लिए 150 सेमी की जो हाइट है वो चल सकती है। इसके अलावा यहाँ पे चेस्ट के बारे में रिलैक्सेशन में लिखा गया है कि schedule chest relaxation in chest is applicable schedule tribals people, उनमें भी चेस्ट में भी रिलैक्सेशन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स है उसके अकॉर्डिंग दिया जाएगा। तो क्या रहेगा यहाँ पे, men belonging to hilly area, जो हिली एरिया मैंने ऊपर बताया है उनके जो मेल कैंडिडेट्स है उनके लिए 78 से तिरासी सेमी की चेस्ट मांगी गई है और शेड्यूल्ड ट्राइबल्स जो ऑल स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के हैं उनकी छिहत्तर से इक्यासी सेमी तक यहाँ पे आपकी चेस्ट है वो मांगी गई है। तो ये हो गया है यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है उसके क्राइटेरिया और उसमें जो हिली एरिया के कैंडिडेट्स और शेड्यूल्ड ट्राइबल्स है उनको क्या क्या छूट यहाँ पे मिलने वाली है। उसके बाद में आ जाता है फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट क्या होने वाला है। तो आपकी रेस होने वाली है जिसमें जो मेल कैंडिडेट्स है उनके एक मील में एक मील जो रेस है यहाँ पे आपकी जो लगभग यहाँ पे 1600 मीटर की जो रेस होती है, लगभग डेढ़ किलोमीटर की जो रेस होती है उसमें यहाँ पे आपको साढ़े सात मिनट में पूरा कर लेना है और फीमेल को 800 मीटर की जो रेस है वो छः मिनट में पूरी कर लेनी है। ये हो गया रेस। उसके बाद में लॉन्ग जंप है, जो मेल कैंडिडेट्स को लॉन्ग जंप 10 फीट का रिक्वायर है और फीमेल के लिए 6 फीट का रिक्वायरमेंट है। इसके बाद में आ जाता है हाई जंप, मेल के लिए तीन फीट का हाई जंप है और फीमेल के लिए ढाई फीट का हाई जंप यहाँ पे रखा गया है। ये चीज़ें आपके फिजिकल स्टैंडर्ड में और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में रखी गई है और क्या-क्या क्राइटेरिया मिलेगा, क्या-क्या छूट मिलेगी हिली एरिया और शेड्यूल्ड ट्राइबल्स को, वो भी मैं बता चुका हूँ। ये लेटेस्टली जो रूल्स है गाइज ये यहाँ पे रखे गए हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो साइट है CRPF की, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की, उस पे दिए गए हैं। आप इसको यहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। मैंने ये सारी चीज़ें आपको बता दी है। फिर भी कोई सवाल आपके मन में हो तो नीचे कमेंट बॉक्स अगर कमेंट करें या मेरी mail id दी गई है उसमें मेल करके मुझे पूछ सकते हैं। जल्दी आ जाता हूँ नेक्स्ट वीडियो लेकर, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Thank you friends.